Dear student, we have to discuss about the build upon tradition of the early childhood pedagogies. देखिए, हम इसके ऊपर डिस्कस कर रहे हैं कि हमारी जो फ्यूचर सोसाइटी है, जिसको हम सस्टेनेबल सोसाइटी का नाम दे रहे हैं, उसकी बेस जो है वो हमारी early childhood Education है। हमारी early childhood Education के अंदर अगर हम अपने ट्रेडिशंस को मॉडिफाई कर देते हैं और हमारी ट्रेडिशन जो है वो एजुकेशन की ट्रेडिशन की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे जो ट्रेडिशन का बात हो रही है वो विद रिस्पेक्ट टू एजुकेशन है और पेडागॉजीज़ की बात हो रही है, हम टीचिंग स्ट्रेटजीज़ की बात करें कि how we have to teach. अगर हम इस ट्रेडिशन को early childhood Education से बेहतर बनाते हैं और इससे इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच की तरफ लेके जाते हैं, तो हमारे पास जो फ्यूचर सोसाइटी बनेगी और हमारा जो फ्यूचर बच्चा बनेगा वो क्या होगा, वो इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच रखेगा। अब देखें, हम मैं एजुकेशन के अंदर भी हम पेडागॉजीज की जब बात करते हैं, अगर हम उसको सस्टेनेबिलिटी के साथ अलाइन कर देते हैं, देखें ये सारी चीज़ें इंटरलिंक हैं। जैसे आपने देखा कि अगर हम मैं हम उसको मैं दोबारा सेवनटीन को रिवाइज तो नहीं करने जा रहा, लेकिन अगर आप रिमेंबर कर ज़रा थोड़ा सा रिकॉल करें तो हमारे जो सेवनटीन एम डी जीज़ हैं वो तीन पिलर्स के अंदर आपस में इंटीग्रेट हुए हुए, यानी अगर हम उनको मिलाएं तो वो तीन पिलर्स बन जाते हैं। वो आपने देखा इकनॉमिक का पिलर बना था और इन्वायरमेंटल का पिलर बना था। अब आप देखें बुनियादी तौर पर ये इंटीग्रेटेड है, एक दूसरे के साथ लिंक है। अगर हम early childhood की जो टीचिंग टेक्निक्स हैं, जो हमारी एजुकेशन है, अगर हम उसको भी इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच बना दें तो उसका मतलब है कि हमारी जो लर्निंग होगी वो इंटीग्रेटेड लर्निंग हो जाएगी। यानी हम बजाय इसके कि हम कहें कि जी हम सिर्फ ये पढ़ना है और ये पढ़ना है और ये पढ़ना है, नहीं, उसको ये बच्चा इस कोर्स में भी जा सकता है और ये बच्चा इस कोर्स में भी जा सकता है। और इस पर जैसे देखें यूनिवर्सिटियों के लेवल पर हमारी इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच आनी शुरू हो गई है कि आप अपनी नीड के मुताबिक जो सब्जेक्ट चूज़ करना चाहते हैं आप मुख्तलिफ अदर सब्जेक्ट इंटरडिसिप्लिनरी में जाके वहाँ से वो पढ़ सकते हैं। आप क्रेडिट आवर्स पूरे करते हैं और आपको डिग्री अवार्ड कर दी जाती है। अब वो आप अपनी नीड को देख रहे हैं कि मैंने जो काम करना है मैं उस नीड के मुताबिक अपनी स्टडी काम करता हूँ। अब इसी को लेके आ जाएं पेडागॉजीज़ के अंदर, यानी इसी को अगर हम लेके आएँ टीचिंग टेक्निक के अंदर, अगर टीचिंग टेक्निक के अंदर जो है ना सिर्फ ये नहीं कि एक एक शख्स सिर्फ इस्लामियत पढ़ा सकता है, एक सिर्फ मैथमेटिक्स पढ़ा सकता है, एक सिर्फ लैंग्वेज पढ़ा सकता है, नहीं, हमारी पेडागॉजीज के इंटीग्रेटेड अप्रोच हो जाए और एक शख्स जब जो पढ़ाने लगे उसके अकॉर्डिंग अपने आप को रिफॉर्म कर ले, अपने आप को उसके मुताबिक ढाल ले, तो मेरे ख्याल में वो ज़्यादा बेहतर हो सकता है। यहाँ पे जो ट्रेडिशन डेवलप करने की ज़रूरत है एजुकेशन के अंदर, वो हमारी पेडागॉजीज की इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच की ज़रूरत है। उससे जो हमारे पास learning through the concentrate experience, वो जो कंक्रीट एक्सपीरियंस हमारे पास होगा, कंसनट्रेट हुआ हुआ कंक्रीट एक्सपीरियंस हमारे पास हो जाएगा, वो हमारे रियल लाइफ का प्रोजेक्ट बन जाएगा। उसके अंदर वालदैन की इन्वॉल्वमेंट भी होगी और पेरेंट्स की इन्वॉल्वमेंट भी होगी। उसके लिए ये ज़रूरी है। अब देखें early childhood Education के लिए अब जो बिल्ड अप करनी है हमने ट्रेडिशन, उसके लिए ज़रूरी है कि हम नई पेडागॉजीज जो है ना वो इंट्रोड्यूस कराएं। यानी अब हमारे पास हमारे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के अंदर हमारा जो टीचर है, हमारा जो ट्रेनर है, हमारा जो एजुकेटर है, उसको जो ट्रेडिशनल अप्रोचेज़ हैं, जो ट्रेडिशनल टेक्निक्स हैं, उससे थोड़ा सा डेविएट करना पड़ेगा और उसे नई पेडागॉजीज, नई टेक्निक जो है उसको सीखनी पड़ेगी। जब वो नई टेक्निक सीखेगा तो वो हमारी sustainable development के साथ वो अलाइन हो जाएगा। उसके लिए बहुत सी रिसर्चेज भी हैं और रिसर्च हमारे एविडेंस है शो करती हैं कि जो ट्रेडिशनल सब्जेक्ट और discipline based teaching of the knowledge जो है, common school does not give the best result. इसके ऊपर बहुत ज़्यादा स्टडीज़ की गई हैं, बहुत ज़्यादा इसके रिजल्ट्स हैं, जिसके अंदर ये जो ट्रेडिशनल सब्जेक्ट और डिसिप्लिन बेस्ड टीचिंग है वो इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं है। और उसके मुताबिक में जो new strategy, new pedagogies technique लाएंगे जाएंगे जो इंटीग्रेटेड होंगी, वो ज़्यादा हमारे पास इफ़ेक्टिव होगी। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम न्यू पेडागॉजीज स्किल्स जो है ना वो टीचर्स के अंदर डेवलप।